Hello friends, welcome to Educational Mandir. Friends, आज की वीडियो में हम RPSC Headmaster का जो एग्ज़ाम हुआ था उसके आंसर की देखेंगे। तो इसके जो पहले 75 क्वेश्चंस हैं उसके लिए मैंने पहले ही एक वीडियो अपलोड कर दी थी और आगे के जो क्वेश्चंस हैं वो हम इस वीडियो में देखते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। भारत की वास्तविक जीडीपी में वर्ष 2020-21 में कितना संकोचन एनएसओ द्वारा अनुमानित किया गया है? ये किया गया है 7.7 प्रतिशत, ऑप्शन टू। नेक्स्ट 77 का आंसर जो है वो मुझे नहीं मिला। अगला देख लेते हैं। 2018 की तुलना में 2019 में एसडीआई रैंकिंग में दो अंकों की गिरावट के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो इसमें जो सत्य कथन है वो है ऑप्शन थ्री, स्कूली शिक्षा के अपेक्षित वर्ष 12.2 पर स्थिर रहे। नेक्स्ट है 79 का आंसर भी जो है वो नहीं मिला। 80 नंबर क्वेश्चन है, गोपालन विभाग के संबंध में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? ऑप्शन ए, यह संरक्षण कार्यक्रमों को बढ़ावा देने और राज्य की पशु आबादी के विकास के लिए सख्ती से कार्य करता है, ये सही कथन है। जैविक खेती के क्षेत्र में गौशाला प्रबंधकों को प्रबंधकीय कौशल प्रदान करना, ये भी सही है। वर्ष 2018-19 के दौरान गौशाला को पशु निरोध के लिए 150 लाख की सहायता दी गई है, ये भी सही कथन है। प्रथम चरण के दौरान गौशाला को एक सौ छिहत्तर पॉइंट एक नौ करोड़ रुपए बांटे गए, ये कथन जो है वो सही नहीं है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेशन राजस्थान राज्य सरकार के कर्मचारियों के लिए पे मैनेजर के माध्यम से नहीं किया जा सकता है? वेतन बिल तैयार करना, अवकाश नकदीकरण बिल तैयार करना, वेतन पर्ची डाउनलोड करना, राज्य बीमा ऋण के लिए आवेदन करना। तो ऑप्शन फोर जो है वो राज्य बीमा ऋण के लिए आवेदन करना, ये पे मैनेजर के माध्यम से नहीं किया जाता। नेक्स्ट है, यूएसबी पेन ड्राइव किस प्रकार की स्टोरेज डिवाइस के अंतर्गत आती है? तो यूएसबी पेन ड्राइव जो है वो सेकेंडरी मेमोरी के अंतर्गत आती है। नेक्स्ट है, स्कूल को गोद लेने के लिए निम्न में से कौन सा ऑनलाइन पोर्टल सर्वाधिक उपयुक्त रहेगा? Smile, Gyan Sankalp portal, Google Meet, Google Classroom. तो ज्ञान संकल्प पोर्टल जो है वो सर्वाधिक उपयुक्त रहेगा। नेक्स्ट है, स्कूल में ई लर्निंग के लिए प्रोजेक्ट स्माइल का पूर्ण रूप है। प्रोजेक्ट स्माइल का जो पूर्ण रूप है वो है option number one, social media interface for learning engagement. Next है, निम्नलिखित में से कौन सा एक वायरलेस नेटवर्किंग तकनीक नहीं है? Optical fibre, wifi hotspot, W LAN, Bluetooth. तो ऑप्टिकल फाइबर जो है वो वायरलेस नेटवर्किंग तकनीक नहीं है। ऑप्शन वन इसका राइट आंसर है। निम्न में से आकार में सबसे छोटा कंप्यूटर कौन सा है? Mini computer, mainframe computer, micro computer, super computer. तो माइक्रो कंप्यूटर जो है वो सबसे छोटा कंप्यूटर है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित सूची एक को सूची दो से मिलाएँ। तो शाला दर्पण जो है वो है ऑप्शन ए आर से संबंधित है, वह पोर्टल जहां सभी सरकारी स्कूल की जानकारी ऑनलाइन उपलब्ध होती है। इसके बाद गूगल क्लासरूम जो संबंधित है, ऑनलाइन टूल जो शिक्षकों को असाइनमेंट सेट करने, छात्रों द्वारा सबमिट किए गए कार्य का मूल्यांकन करने और ग्रेडेड पेपर वापस करने की अनुमति देता है। गूगल मीट जो है वो है एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग सॉफ्टवेयर और कंप्यूटर एडेड लर्निंग जो है वो है एक शैक्षिक वातावरण जहाँ किसी विशेष विषय को सीखने में उपयोगकर्ता की सहायता के लिए कंप्यूटर प्रोग्राम का उपयोग किया जाता है। तो इस तरह से जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन वन। नेक्स्ट है, निम्न में से बीसीसी का उपयोग किसमें किया जाता है? तो बीसीसी का उपयोग जो है वो ईमेल में किया जाता है, ऑप्शन वन। नेक्स्ट है, निम्नलिखित सूची एक को सूची दो से मिलाएं। तो इसका भी जो है हमें सही मैच करना है। हैकिंग जो है वो है ऐसी गतिविधियां जो डिजिटल उपकरणों जैसे कि कंप्यूटर, स्मार्टफोन, टैबलेट और यहाँ तक कि संपूर्ण नेटवर्क की सिक्योरिटी से समझौता करना चाहते हैं। उसके बाद ईमेल जो कि ऐसे संबंधित है, एक कंप्यूटर उपयोगकर्ता द्वारा एक नेटवर्क के माध्यम से एक या अधिक प्राप्तकर्ताओं को इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से वितरित संदेश। ब्राउज़र जो है वो है सॉफ्टवेयर जो वेब पर वेब पृष्ठों और फाइलों को एक्सेस और प्रदर्शित करता है। और बारकोड मशीन पाठ पठनीय ऑप्टिकल लेबल जिसमें उस आइटम के बारे में जानकारी होती है जिसके साथ वह जुड़ा होता है। तो इस तरह से जिसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन फोर। नेक्स्ट है, लेक्चर स्लाइड प्रेजेंटेशन बनाने के लिए निम्नलिखित में से किस सॉफ्टवेयर का उपयोग किया जाएगा? तो इसके लिए जो है वो एम एस पावर पॉइंट का उपयोग किया जाएगा, ऑप्शन टू। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन एम एस बिंग के उपयोग को संदर्भित करता है? तो एम एस बिंग जो है वो एक सर्च इंजन है। नेक्स्ट है, निम्न में से सबसे तेज गति से डाटा ट्रांसफ़र करने वाली केबल कौन सी है? Optical fibre, coaxial cable, twisted pair cable, cat six cable. तो ये है optical fibre cable, option one. Next है, दुर्घटनावश आप गलती कर बैठते हैं, जब आप अपने एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट में कार्य कर रहे होते हैं तो आप उसे कैसे पुनः प्राप्त करोगे? तो पुनः प्राप्त किया जाएगा इसको कंट्रोल प्लस जेड के द्वारा। नेक्स्ट है, इंटीग्रेटेड सर्किट का उपयोग कंप्यूटर की किस पीढ़ी में शुरू हुआ था? तो इंटीग्रेटेड सर्किट का प्रयोग जो है वो तीसरी पीढ़ी में शुरू हुआ था, ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? Option one, hardware computer system के भौतिक उपकरणों को संदर्भित करता है, ये सही कथन है। सॉफ्टवेयर प्रोग्रामों के संग्रह को संदर्भित करता है, ये भी सही है। प्रोग्राम एक भाषा में लिखे गए निर्देशों का एक क्रम है जिसे कंप्यूटर द्वारा समझा जा सकता है, ये भी सही है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन फोर। नेक्स्ट है, कौन सा सुमेलित नहीं है? जवाई पाली ये सही सुमेलित है, बीसलपुर टोंक ये भी सही है, सिद्धमुख गंगानगर जो है वो सुमेलित नहीं है, ये हनुमानगढ़ से संबंधित है। पांचना पंचना करौली ये भी सही है। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन वन। नेक्स्ट है, यूरोप का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? तो यूरोप का जो सर्वोच्च पर्वत शिखर है वो है माउंट एल्ब्रुज, ऑप्शन फोर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से राजस्थान के कौन से जिलों की सीमा मध्य प्रदेश से नहीं लगती है? तो डूंगरपुर और भरतपुर की सीमा जो है वो मध्य प्रदेश से नहीं लगती है। नेक्स्ट है, निम्न में से किस जिले में उष्णकटिबंधीय शुष्क पतझड़ वाले वन नहीं पाए जाते हैं? तो ये वन जो है वो जालोर में नहीं पाए जाते हैं, ऑप्शन टू। तालचेर कोयला क्षेत्र स्थित है, ये जो क्षेत्र है ये स्थित है उड़ीसा में, ऑप्शन वन। नेक्स्ट है, राजस्थान में 2011 की जनगणना के अनुसार किन जिलों में अनुसूचित जनजाति का प्रतिशत उनकी कुल जनसंख्या में अधिकतम और न्यूनतम है? तो इसमें जो अधिकतम है वो है बांसवाड़ा और न्यूनतम बीकानेर और नागौर। तो इस तरह से जो इसका राइट आंसर है वो ऑप्शन फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नदियाँ जो अपना जल सांभर झील में गिराती हैं, साबी, चाप, रूपनगढ़, मेंढा। तो रूपनगढ़ और मेंढा नदी जो है वो अपना जल झील जो है अपना जल जो है वो सांभर झील में गिराती है। तो इस तरह से जो इसका राइट आंसर है वो ऑप्शन टू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कामेंग किस नदी की सहायक नदी है? तो कामेंग जो है वो ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है, ऑप्शन फोर। अगला है, 2020 में विश्व के तीन प्रमुख पेट्रोलियम उत्पादक देशों का अवरोही क्रम है। तो इनका अवरोही क्रम है संयुक्त राज्य अमेरिका, सऊदी अरब और रूस। ऑप्शन टू जो है वो राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा औद्योगिक प्रदेश भारी धात्विक उद्योगों के लिए जाना जाता है? तो इनमें से जो छोटा नागपुर औद्योगिक प्रदेश है वह भारी धात्विक उद्योगों के लिए जाना जाता है। नेक्स्ट है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा सही उत्तर का चयन नीचे दिए गए कूट से कीजिए। तो इसमें जो है वो झीलें दी गई हैं और उनके ज़िले दिए गए हैं। तो नवलखा जो है वो बूंदी में है, तालाब शाही झील जो है वो है धौलपुर में, और कोलायत बीकानेर और गैब सागर डूंगरपुर। तो इस तरह से ऑप्शन टू जो है वो इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैनेडियन पैसिफिक रेल मार्ग जोड़ता है, ये जोड़ता है वैंकूवर को हैलीफैक्स से। नेक्स्ट है, निम्न में से किस श्रृंखला पर डोडा बेटा चोटी स्थित है? डोडा बेटा चोटी जो है वो नीलगिरी की पहाड़ी श्रृंखला पर स्थित है, ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट है, गोमट और मेवाड़ी किसकी नस्लें हैं? तो ये दोनों नस्लें जो है ऊँट की हैं, option three. Rajasthan state chemical works कहाँ स्थित है? तो राजस्थान स्टेट केमिकल वर्क्स जो है वो स्थित है डीडवाना में, ऑप्शन फोर। सोयाबीन उत्पादन जिला है, इनमें से सोयाबीन उत्पादन जिला है बारह, ऑप्शन फोर। नेक्स्ट है, 2001 से 11 के मध्य निम्नलिखित में से किस राज्य में सबसे कम दशकीय जनसंख्या वृद्धि अंकित की गई? तो इन चारों में से जो है वो सबसे कम जनसंख्या दशकीय जनसंख्या वृद्धि है वो आंध्र प्रदेश में अंकित की गई, ऑप्शन फोर जो है वो इसका राइट आंसर है। निम्न में से कौन सा मरुस्थल ऑस्ट्रेलिया में स्थित नहीं है? ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल, मोजावे मरुस्थल, ग्रेट सैंडी मरुस्थल, गिब्सन मरुस्थल। तो जो मोजावे मरुस्थल है वो इस ऑस्ट्रेलिया में स्थित नहीं है। नेक्स्ट है, किसने मानसून और तिब्बत के पठार पर व्याप्त वायुमंडलीय दबाव की दशाओं में संबंध स्थापित किया है? तो इसका आंसर जो है वो मुझे नहीं मिला, 115 का भी नहीं है। 116 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। सूची एक को दो से सुमेलित कीजिए व नीचे दिए गए कूट में से सही उत्तर का चयन कीजिए। राष्ट्रीय उद्यान व राज्य दिए गए हैं और इनका सही मैच हमें करना है। तो मांडला प्लांट फॉसिल जो है वो है मध्य प्रदेश में, इंद्रावती छत्तीसगढ़ में है, सिंबलबारा हिमाचल प्रदेश और वांसदा जो है वो गुजरात में स्थित है। तो इस तरह से जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिक अवनालिका अपरदन वाले जिले हैं। तो अधिक अवनालिका अपरदन वाले जो जिले हैं वो हैं धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर और कोटा। कौन सा सुमेलित नहीं है? राजस्थान परमाणु ऊर्जा परियोजना रावत भाटा, ये जो है वो सही सुमेलित है। सौर ऊर्जा प्लांट मोकला, ये भी सही है। गैस आधारित ऊर्जा परियोजना गिराल, ये जो है वो सही सुमेलित नहीं है। अमन सागर पवन ऊर्जा परियोजना जैसलमेर, ये भी सही है। नेक्स्ट है, इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट है, झालावाड़ और बांसवाड़ा किस जिले किस जलवायु खंड में सम्मिलित हैं? तो ये दोनों जिले अति आर्द्र जलवायु प्रदेश में जो है वो सम्मिलित हैं। ऑप्शन फोर इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा दिए गए कूट में से सही उत्तर का चयन कीजिए। सूची एक में केंद्र दिए गए हैं व सूची दो में उद्योग दिए गए हैं, तो इनका सही मैच जो है वो हमें करना है। तो ओसाका जो है, ओसाका में सूती वस्त्र उद्योग है और डेट्राइट मोटर कार उद्योग, यार्कशायर ऊनी उद्योग और योकोहामा जलयान। तो इस तरह से जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन फोर। नेक्स्ट है, भारत का सर्वाधिक गन्ना उत्पादक राज्य है। तो भारत में सर्वाधिक गन्ना जो है वो उत्तर प्रदेश में उत्पादित होता है, ऑप्शन टू। निम्न में से कौन सी नदी भूमध्य रेखा को दो बार काटती है? तो जायरे नदी जो है वो भूमध्य रेखा को दो बार काटती है। अगला है, कौन सा क्षेत्र भूमध्य सागरीय कृषि का प्रदेश नहीं है? तो दक्षिणी अफ्रीका का दक्षिणोत्तर भाग जो है वो भूमध्य सागरीय कृषि प्रदेश नहीं है, ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा समूह दक्षिण राजस्थान की पर्वत चोटियों का उनकी ऊंचाई के अनुसार सही अवरोही क्रम है? तो सही अवरोही क्रम जो है वो है ऑप्शन वन। सबसे ऊंची जो है वो सज्जनगढ़ चोटी है, उसके बाद सायरा, फिर नागपानी और फिर गोगुंदा। नेक्स्ट है, सूची एक को ये इस क्वेश्चन का आंसर जो है वो नहीं मिला, छब्बीस का भी नहीं मिला। साबुन के अणु में होता है, साबुन के अणु में जो है वो एक जलरागी शीर्ष और एक जल विरागी पूंछ होता है। ऑप्शन फोर जो है वो इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, सर्वप्रथम कोशिकाओं की खोज की गई, तो रॉबर्ट हुक के द्वारा जो है वो सर्वप्रथम कोशिकाओं की खोज की गई थी। नेक्स्ट है, ये दो क्वेश्चन भी नहीं मिले। 131 नंबर देखते हैं, नीचे दिए गए कूट की सहायता से राजस्थान के राज्य पशु का चयन कीजिए। तो राजस्थान के राज्य पशु जो है वो है ऊंट और चिंकारा। तो ऑप्शन फोर जो है वो इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, एजेंडा 21 संबंधित है, तो ये संबंधित है संधारणीय विकास से, ऑप्शन थ्री। बेमेल जोड़ी का चयन करें, एड्रीनल पीयूष ग्रंथि यही जो है वो सही मैच नहीं है, टेस्टोस्टेरोन वृषण सही है, थायरोक्सिन थायराइड ग्रंथि ये भी सही है, एस्ट्रोजन अंडाशय ये भी सही है। तो ऑप्शन वन जो है वो इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह सदैव होता है, तो इसकी कोई विशेष दिशा नहीं होती, ऑप्शन फोर। निम्नलिखित में से किसके बहुलकीकरण से नियोप्रीन बनाया जाता है? तो नियोप्रीन बनाया जाता है क्लोरोप्रीन के बहुलीकरण से, ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट है, ह्यूमन इंसुलिन है, ह्यूमन इंसुलिन जो है वो एक आनुवंशिक अभियांत्रिक हार्मोन है, ऑप्शन फोर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन भारत के ग्रीन गोल्ड के रूप में जाना जाता है? तो बांस जो है वो ग्रीन गोल्ड के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट है, ये साइंस के क्वेश्चन है, ये तीन चार क्वेश्चनों के आंसर जो है वो मुझे नहीं मिले। 143 क्वेश्चन नंबर हम देखते हैं। सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए व नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो ब्लीचिंग पाउडर जो है वो संबंधित है ऑप्शन थ्री कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड से, banking baking soda, sodium bicarbonate और washing soda, sodium carbonate decahydrate और gypsum. Option two calcium sulphate dihydrate और प्लास्टर ऑफ पेरिस जो है वो है option number four calcium sulphate hemihydrate. तो इस तरह से ऑप्शन वन जो है वो इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, इसका आंसर भी जो है वो नहीं मिला। 145 क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किस रक्त समूह को एक सार्वभौमिक प्राप्तकर्ता के रूप में संदर्भित किया जाता है? तो ओ को जो है वो किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा एक पशुजन्य रोग नहीं है? Plague, SARS, rabies, beriberi. Beriberi जो है वो विटामिन बी की कमी से होता है, ये एक पशुजन्य रोग नहीं है। नेक्स्ट है, मोमबत्ती जलने के दौरान किस प्रकार का परिवर्तन होता है? तो मोमबत्ती जलने के दौरान जो है वो दोनों ही परिवर्तन होते हैं, भौतिक और रासायनिक। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा खनिज अनुपूरक बच्चों में अत्यधिक दस्तों के उपचार हेतु प्रयुक्त किया जाता है? तो इसमें से जो जिंक है वो प्रयुक्त किया जाता है। आगे के जो दो क्वेश्चन है ये भी, इनका आंसर भी जो है वो मुझे नहीं मिला। तो इसी के साथ हमारा पेपर कंप्लीट होता है। धन्यवाद।